I think ये तो माता रानी का गिफ्ट ही है कि सडनली उनको एक कंपोज़र चाहिए थे जो कि इंस्टेंटली बना के दे because बहुत कम टाइम था 48 आवर्स दो दिन का टाइम था और उन्होंने तीन चार कंपोज़र से बात करी। उन्होंने ये नहीं सोचा कि हम पंजाबी हैं या हम लोग सिख हैं, उन्होंने तो म्यूजिशियन को म्यूजिशियन की तरह देखा, एक इंसान को इंसान की तरह देखा और उन्होंने दो तीन जगह ट्राई करा और हमारा गाना उनको पसंद आ गया। तो कलेक्टिव कलेक्टिव के विजय जी हैं जिनका फ़ोन आया था और उन्होंने कहा कि आप क्या बना पाएंगे? हमने कहा बिल्कुल, अभी हमने सत्य प्रेम की कथा का म्यूज़िक करा है तो क्यों नहीं कर पाएंगे। तो हमने कोशिश करी और रातों रात जाग के मनमीत बताएगा टेक्निकली कैसे कैसे क्या चैलेंजेस आए थे।
मुझे लगता है कभी कभी हम लोग जैसे आ, सोचते हैं कुछ चीज़ें जो कभी आदमी चाहता है कि भाई ये मैं ऐसा करना चाहता हूँ या ये मेरी प्लानिंग है लाइफ की, सपने हैं, और कुछ चीज़ें कभी ऐसी हो जाती हैं जो आप कभी सोच ही नहीं सकते कि आ, बात सिर्फ एक प्रधानमंत्री जी की नहीं है, मोदी जी हम हमारे बहुत ही मतलब फेवरेट हैं और उनको बहुत ज़्यादा दिल से रिस्पेक्ट और प्यार करते हैं हम, और वर्ल्ड के सबसे मेरे को लगता है नंबर वन पॉपुलर पर्सनैलिटी हैं।
सपना है,
और जब वो अपने ट्विटर पे वो जब आपको thank you लिखते हैं तो आपको लग, कभी पहले तो लगता है कि भाई ऐसा क्या हुआ, कि ऐसा क्या क्या ईश्वरी कृपा हुई है कि हमारे साथ ऐसा हुआ है, क्योंकि जिस तरीके से दो दिन के अंदर ये गाना बना और बहुत बार ऐसा भी हुआ कि जैसे कुछ चेंजेस आए, जो गाना वापस गया तो मोदी जी ने लिरिक्स में उनको ट्यून सुन के कुछ चेंजेस करी, तो हमें ऐसा लग रहा था कि हम किसी प्रोफेशनल राइटर के साथ काम कर रहे हैं। तो ये ये एक बहुत ही नया उन, उनका रूप और एक नई साइड है जो मेरे को लगता नहीं है कि दुनिया में किसी ने देखी थी। हम लोग पहले वो लकी लोग थे जिनको वो, वो उनकी साइड नज़र आई।